दोस्तों ओम नमः शिवाय। दोस्तों रोजाना अपना Rashifal देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल को दबा करके सेलेक्ट ऑल कर लें। Dhanu rashi वालों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 April 2024 दिन शनिवार के आपकी राशि के दैनिक Rashifal के बारे में कि आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है, किन किन चीजों से आज आपको सावधान रहना होगा, किन किन चीजों से आज आपको फायदा होगा, आपकी आज LOVE लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा, और साथ ही साथ आज आपका भाग्यशाली अंक क्या रहेगा, भाग्यशाली रंग क्या रहेगा, आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाभकारी साबित होंगे, और साथ ही साथ आज आपके भाग्य का आपको कितना प्रतिशत साथ मिलेगा, और साथ ही साथ आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, इन सभी की महत्वपूर्ण और सटीक जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं। इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन। दोस्तों आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा दिन रहने वाला है। पारिवारिक जीवन में आज हर्ष और उल्लास का वातावरण रहेगा। शुभ समाचार मिलने से तथा प्रवास होने के कारण आज आपका मन प्रफुल्लित रहेगा। मित्रों से सहयोग मिल सकता है। यदि आप घर परिवार के साथ किसी भी कार्य को करने का आज प्रयत्न करते हैं तो वह भी आज आपके लिए सफल हो सकता है। कार्य क्षेत्र में काम की आज अधिकता भी रहेगी और कार्य सफलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत भी करनी पड़ेगी। भागदौड़ के बावजूद कार्यों में अपेक्षित सफलता ना मिलने से मन थोड़ा व्यथित भी रहेगा। क्रोध पर नियंत्रण एवं वाणी पर आज आपको संयम रखना होगा, अन्यथा बेवजह आप विवाद में भी फंस सकते हैं। साथ ही साथ बता दें, यदि आप नौकरी करते हैं तो साइड व्यवसाय करने का भी आज आप प्रयत्न कर सकते हैं, या किसी के साथ मिलकर कार्य व्यवसाय को नई दिशा आप दे सकते हैं, या आप किसी तरह का कोई निवेश करने का भी मन बना रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं, जिससे आपको कामयाबी अवश्य मिल जाएगी। साथ ही साथ बता दें, आपके सगे संबंधियों से संबंध आज बेहतर नहीं रहेंगे, इसलिए सगे संबंधियों के साथ मिलकर किसी भी कार्य व्यवसाय को करने का आप कोशिश ना करें, अन्यथा आपको परेशानी भी उठानी पड़ सकती है और आपकी आर्थिक स्थिति खराब होने के साथ साथ शारीरिक तथा मानसिक परेशानियां भी बढ़ सकती हैं। साथ ही साथ आपको बता दें, यदि आप नौकरी बदलने का कोई विचार बना रहे हैं तो आप नौकरी बदल सकते हैं। आपको नौकरी बदलने से काफी लाभ मिल सकता है और आपके करियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा। दूसरी ओर विद्यार्थियों को उच्च शिक्षा के लिए विदेश जाने का भी अवसर अब प्राप्त हो सकता है, जिससे उनकी लंबे समय से प्रतीक्षित उच्च शिक्षा की कामना अब पूर्ण हो सकती है। साथ ही साथ बता दें, यदि आप नौकरी करते हैं तो आपको अपने काम पर पूर्ण रूप से आज ध्यान देना होगा, अन्यथा आपके कार्य स्थल में आपको परेशानी का भी सामना करना पड़ सकता है। कार्य सफलता के लिए आपको दृढ़ इच्छा शक्ति और मनोबल की आवश्यकता होगी, जो आपको कठिन समय में भी अच्छा प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित करेगा। साथ ही साथ आपको बता दें, जीवन साथी से सहयोग आज आपको प्राप्त होगा, परंतु उसके लिए संबंध मधुर बनाए रखना आपके लिए बेहतर रहेगा। व्यवसायिक दृष्टि से आज आपको अच्छा लाभ प्राप्त होने की पूर्ण संभावना बन रही है, इसलिए यदि आप कार्य व्यवसाय से जुड़े हैं तो उसे बेहतर दिशा देने का प्रयत्न करें। आप जिस किसी कार्य को कर रहे हैं उस कार्य से संबंधित अच्छी कामयाबी आज आपको प्राप्त होने की संभावना बन रही है। साथ ही साथ आपको बता दें, आप अपने वित्तीय प्रबंधन के प्रति काफी सचेत भी रहेंगे, फिर भी आपके खर्च और बचत के बीच में उतार चढ़ाव की स्थिति लगातार बनी रह सकती है। इसे बेहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्तीय प्रबंध पहले से ही तैयार रखना चाहिए, ताकि प्रतिकूल समय में परेशानी से बचा जा सके। साथ ही साथ आपको बता दें, कुछ खुशियों और कुछ चुनौतियों को दोनों को साथ लेकर आपको आज आगे बढ़ना होगा। यदि आप हर चुनौती का डटकर सामना कर पाने में सफल हुए तो आपके लिए इस समय को बेहतर होने से कोई भी नहीं रोक सकता। पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन, विवाह, संतान, शिक्षा और आर्थिक स्थिति के लिए आज का दिन आपके लिए काफी हद तक अनुकूल रहने वाला है। समय का भरपूर लाभ उठाएं। साथ ही साथ आपको बता दें, इसके अतिरिक्त आप अपने कार्य क्षेत्र में व्यस्त होने के कारण तथा जीवन के अन्य पहलुओं पर अधिक समय देने के कारण अपने परिवार को अधिक समय नहीं दे पाएंगे, जिसकी कमी आपके परिजनों को भी खलेगी। इसलिए कुछ समय घर परिवार के लिए भी आपके लिए निकालना आवश्यक है। घर परिवार के लिए भी कुछ समय निकालें, उनके साथ समय व्यतीत करें, उनको अच्छा लगेगा। दोस्तों बात करें आज आपकी LOVE लाइफ कैसी रहेगी, तो दोस्तों आपको बता दें, आज आप अपने प्रेम जीवन का पूर्ण आनंद लेंगे और अपने प्रियतम को स्पेशल फील करवाएंगे। इससे आपके प्रेम जीवन में मधुरता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रति आकर्षण की भी वृद्धि होगी। साथ ही साथ बता दें, आज आप कहीं घूमने फिरने के लिए भी ऑफर कर सकते हैं, तभी आपके प्रेम में वृद्धि होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सहयोग की भी संभावना उत्पन्न हो सकती है। एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सहयोग हो सकता है। साथ ही साथ प्रेम संबंधों में एक दूसरे के प्रति रुचि बढ़ सकती है। समय को देखते हुए अपने प्रेम संबंधों को नई दिशा देने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन को लेकर कुछ तनाव की स्थितियां भी उत्पन्न हो सकती हैं। साथ ही साथ बता दें, यदि आप किसी से प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं हो तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवश्यक है। यदि आप पहले से किसी को प्यार करते हैं तो आज आप उन्हें प्रपोज कर सकते हैं। आज का दिन आपके लिए बहुत ही लाभप्रद दिन साबित होगा। प्रेम संबंधों के लिए, प्रेम जीवन के लिए आज का दिन अति उत्तम रहेगा। दिन का भरपूर लाभ उठाएं। दोस्तों बात करें आज आपका व्यवसाय और करियर कैसा रहने वाला है, तो दोस्तों आपको बता दें, ग्रहों की स्थिति आज आपके लिए अनुकूल रहने वाली है, जिससे आज आपको आर्थिक लाभ और नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं। साथ ही साथ कारोबार आज अच्छा चलेगा और कार्यों में सफलता मिलने से धन लाभ की स्थिति भी रहेगी। विद्यार्थियों के लिए समय अच्छा रहेगा। कोर्ट कचहरी से जुड़े लोगों को अपने कार्यों में आज सफलता मिल सकती है। कोई बड़ी खुशखबरी उनको आज प्राप्त हो सकती है। साथ ही साथ व्यवसायिक साझेदारी में अनेक चुनौतियों का आज आपको सामना भी करना पड़ सकता है। विदेशी व्यापार करने वाले लोगों के लिए आज का दिन काफी अनुकूल रहेगा। साथ ही साथ आपको बता दें, आज आप नकारात्मक विचारों से दूर रहें, अन्यथा आपको बड़ा नुकसान होने की भी संभावना रहेगी। कार्य क्षेत्र में काम की अधिकता रहेगी, जिससे मन थोड़ा व्यग्र भी रहेगा। नए कार्यों की शुरुआत करने से भी आज आपको बचना होगा। साथ ही साथ यदि आप किसी भी नए कार्य की शुरुआत करते हैं तो बहुत सोच समझ कर करें, अन्यथा आप बड़ी हानि में पड़ सकते हैं। बहुत सोच समझकर आपको आगे बढ़ना होगा। दोस्तों साथ ही साथ आपको यह भी बता दें कि व्यवसायिक गतिविधियों में छोटी मोटी परेशानियों का भी आपको सामना करना पड़ सकता है। कार्य क्षेत्र में काम की अधिकता रहेगी और दिन भागदौड़ में बीतेगा। परंतु आपको बता दें, यदि आप प्रॉपर्टी में निवेश करना चाहते हैं तो निवेश कर सकते हैं।
उस निवेश का आपको लाभ अवश्य मिलेगा, आपको लाभ ही देकर जाएगा यदि आप कोई प्रॉपर्टी में आज निवेश कर सकते हैं। साथ ही साथ धन का लेन देन करने में थोड़ी सावधानी बरतें, अन्यथा आपका पैसा फंस भी सकता है। साथ ही साथ नौकरी करने वाले लोगों को नौकरी से संबंधित कोई बहुत बड़ी गुड न्यूज मिल सकती है, यूं कहें। या दोस्तों नौकरी में प्रमोशन या पर वेतन वृद्धि के भी योग रहेंगे। साथ ही साथ यदि आप नौकरी की तलाश में हैं तो आपको मनचाही नौकरी की भी प्राप्ति हो सकती है। बहुत ही अच्छा दिन रहेगा आज। व्यवसाय और कैरियर संबंधित भरपूर लाभ उठाएं इस दिन का आप। दोस्तों साथ ही साथ बात करें आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, तो दोस्तों आपको बता दें आपको अपने स्वास्थ्य का आज बहुत ही ध्यान रखना होगा, क्योंकि अत्यधिक सोचने और चिंताओं के कारण आज आपका स्वास्थ्य भी बिगड़ सकता है। साथ ही साथ पेट से संबंधित समस्याएं अधिक परेशान कर सकती हैं, इसलिए अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहें, सचेत रहें और नियंत्रण योग प्राणायाम का सहारा लें, आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहेगा। दोस्तों साथ ही साथ बता दें आज आपके लिए भाग्यशाली अंक क्या रहने वाला है, तो दोस्तों आपको बता दें आज आपके लिए भाग्यशाली अंक रहने वाला है 2 और भाग्यशाली रंग रहने वाला है केसरी। और दोस्तों साथ ही साथ आपको बता दें आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाभकारी साबित होंगे, तो दोस्तों आपको बता दें आज आप स्कूल, हॉस्टल या फिर अनाथ आश्रम में या फिर धार्मिक स्थान पर आर्थिक मदद या फिर पुस्तकें या फिर उपयोगी सामान दान करते हैं अपनी श्रद्धा सामर्थ्य के अनुसार, तो नौकरी व बिजनेस में तरक्की के योग रहेंगे आपके लिए। धन लाभ की भी स्थिति अच्छी होगी, आर्थिक परेशानियां जो चल रही हैं उनसे छुटकारा मिलेगा आपको। साथ ही साथ क्या करें आप, आज आप कच्चा कोयला, कच्चे तिल, काले या फिर नीले रंग के वस्त्र किसी जमादार को देंगे तो आपको लाभ होगा। जीवन से परेशानियां धीरे धीरे समाप्त हो जाएंगी। इनमें से कोई भी उपाय कर लें आपको लाभ होगा। और दोस्तों साथ ही साथ बता दें आज आपको आपके भाग्य का कितना प्रतिशत साथ मिलेगा, तो दोस्तों आपको बता दें आज आपको आपके भाग्य का पूरा 95% साथ मिलेगा। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।